I got you and your vibes in my mind, I can't get 'em out, no matter how hard I try. I need you and your heart next to mine, yeah.
Hello and नमस्ते दोस्तों, welcome back. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में आपके साथ बहुत सारे Organisation और घर से रिलेटेड हैक्स शेयर करने वाली हूँ। I hope आप लोगों को पसंद आएंगे। जो मुझे फर्स्ट टाइम देख रहे हो उनको बता दूँ, मेरा नाम है वर्षा और मैं यहाँ शेयर करती हूँ बहुत सारे घर से रिलेटेड वीडियो। तो जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइएगा मोर नोटिफिकेशन के लिए। वीडियो मैंने शुरू किया है अपने आउटडोर एरिया के Organisation से। तो फ़िलहाल आपने पहले देख लिया, पूरा खाली पड़ा हुआ था और अभी मैंने इस सारे प्लांट्स यहाँ पर एक लाइन में सेट कर दिए हैं दोनों तरफ ही। तो कुछ मुझे पॉट ऐसे मिले जो मिट्टी के थे और मिट्टी के पॉट पे आप अगर इनेमल कलर कर देते हैं तो जो उनका लुक है ना वो चेंज हो जाता है। और मेन बात जो झड़ते हैं ना पॉट, जो मिट्टी होती है ना वो झड़ जाती है कुछ टाइम बाद, वो ख़राब हो जाते हैं, तो वो भी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। तो जितने भी मिट्टी के पॉट हैं मैं यहाँ बैठकर उनको कलर कर रही हूँ। जो भी लाइट कलर होते हैं, लाइट शेड्स होते हैं, उनको डबल कोट करना पड़ता है और जो डार्क होते हैं उनको एक कोट में ही काम का चल जाता है। तो एक कोट कर दिया है, येलो और रेड का काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो ये मिट्टी देख रहे हैं ना, ये झड़ जाती है कुछ टाइम बाद पानी से। कलर करने से ये बिल्कुल भी नहीं जड़ेगी, बहुत लंबे टाइम तक आपके मिट्टी के गमले ना वो सेफ रहेंगे और चलेंगे। मिट्टी के गमलों में काफ़ी अच्छे ग्रो करते हैं प्लांट्स, जैसे एडेनियम वगैरह हुए या बॉन्साई बना रहे हैं ना, तो मिट्टी के गमले काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं। तो ये सारे ही इसमें लगे हुए हैं और सारे ही मैंने पेंट कर दिए हैं। तो ये जितने भी ख़राब होंगे ना अब नहीं होंगे। और इसके बाद ये सूखने के बाद बहुत अच्छा कलर हो जाता है। अगर मिट्टी वगैरह इस पर लग जाती है तो अच्छे से क्लीन भी हो जाती है, वरना नॉर्मली मिट्टी के गमलों पे क्लीन नहीं होती है। तो फ़िलहाल स्टैंड वगैरह भी नहीं था और बहुत ज़्यादा एरिया बड़ा है, तो यहाँ पर मैंने कुछ ऑर्गेनाइज तो ज़्यादा नहीं किया है, बस अच्छे से रख दिए हैं सारे पॉट्स। ऊपर कुछ है बॉल हैंगिंग सेल्फ लगा दी हैं तो उन पर भी कुछ पॉट्स आ गए हैं। और उसके अलावा कुछ DIY बोतल वगैरह की थी, उनमें भी मैंने प्लांट्स लगाए हैं, तो थोड़ा बहुत डेकोरेट हो गया है। फ़िलहाल इसमें कुछ ज़्यादा समझ नहीं आ रहा है कि क्या डेकोरेट करूं। अगर आपको कुछ आइडिया समझ आए तो ज़रूर से बताना। बट हाँ, क्योंकि ये रेंट पे है तो मैं बॉल के साथ कुछ भी छेड़खानी नहीं कर सकती। अभी पेंट हुआ था बट फिर भी इसमें कितनी ज़्यादा सीलन आ गई है तो वो ख़राब भी लगने लगे हैं। तो लो जी, वो आउटडोर एरिया तो हो गया अच्छे से ऑर्गेनाइज और अच्छे से क्लीन भी हो गया था। यहाँ पर कुछ चीज़ों की और बात कर लेते हैं, जैसे कि ये आरओ होता है ना, आरओ के ऊपर बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है। अगर आपका ज़्यादा गंदा हो गया है तो आप उसे जो पेंट साफ़ करने वाला ऑयल आता है ना, उससे आप क्लीन करिए, बहुत झटपट से क्लीन हो जाएगा। उसके बाद आप इस पर क्लीन रैप लगा दीजिए। जब भी गंदा होगा आपको मेहनत करने की ज़रूरत नहीं होगी, केवल ये क्लीन रैक को निकालना है और आपका आरओ बिल्कुल क्लीन हो जाएगा। हमारे पास बहुत सारी बोटल्स वगैरह आ जाती हैं जिसके साथ पंप नहीं लगे होते हैं और बहुत सारे लोशंस होते, शैम्पू होते हैं, उनमें पंप होते हैं। हम उन्हें खाली होने के बाद फेंक देते हैं, बट उनको उनको फेंक दीजिए। पंप का आप बहुत सारी जगह यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि ये नारियल का तेल है ना, इसको हम लोग धूप में रखेंगे, गर्म पानी में डालेंगे तभी ये पिघलेगा, तभी यूज़ कर पाएंगे। अगर आपके पास इस तरह के पंप पड़े हैं, इनको लगा दीजिए और बस काम हो जाएगा इजी। ना तो आपको धूप में रखनी पड़ेगी, ना ही आपको गर्म पानी में डालनी पड़ेगी और पंप की हेल्प से बहुत ईजिली निकल आएगा आपका ऑयल। बहुत सारा यहाँ पर हमारा टाइम भी सेव होता है, बहुत सारे पैसे भी यहाँ पर सेव हो जाते हैं। मेहनत तो होती ही होती है। <laughs> किचन में बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं, अगर हमें टिप्स और हैक्स पता होते हैं तो काम इजी हो जाता है और टाइम भी सेव होता है। केक कल कट हुआ था तो थोड़ा सा पीस उसमें से बच गया था, तो उसको आप क्या करिए ना, बैक जो ढक्कन है ना उस पर रखिए और ऊपर से उसका जो ओरिजिनल टिफ़िन है ना उसको लगा दीजिए। इससे क्या होगा, जब भी आप टिफ़िन को ओपन करेंगे आपको अलग से कोई भी प्लेट लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और कैप से ही आप ईज़िली इसको खा सकते हैं या जो भी करना हो, आपको अलग से कोई भी प्लेट गंदी की गंदी करने की ज़रूरत नहीं होगी। सेम ऐसे ही आप इसको रख दीजिए अपने फ्रिज में और उल्टा करके ही निकाल लीजिए। मशीन क्लीनिंग में आप लोग अक्सर ये पार्ट भूल जाते होंगे, मैं भी भूल जाती थी, मुझे नहीं इतना समझ आया। एक दिन मैंने ओपन करके देखा तो इस पर लिखा हुआ था सारा कुछ कि इसको भी क्लीन करना है। जब मैंने इसको ओपन किया तो बहुत सारा पानी निकला। जब से मैं रेगुलर क्लीन कर रही हूँ अब उतना ज़्यादा गंदा नहीं है, बट जब भी आप कपड़े धोएं उसके बाद आप इस ट्यूब को निकालें, इसकी क्लीनिंग करें और जो भी उसके ऊपर कैप लगा है उसकी क्लीनिंग करें। इंस्ट्रक्शन आपको उसी कैप के अंदर लिखे मिल जाएंगे जैसे क्लीन करना है। इससे आपके कपड़े भी साफ़ रहेंगे और मशीन का जो अंदर का टफ है ना वो भी ऑलवेज़ क्लीन रहेगा। सारा पानी निकालने के बाद आप एक ब्रश ले लीजिए किचन का अपनी और एक कोई भी कपड़ा ले लीजिए जिससे अच्छे से वो क्लीन हो सके और अच्छे से कर दीजिए अपनी मशीन को क्लीन।
मैं तो मेक श्योर हूँ कि आप लोग इस कचड़े को ज़रूर से फेंक देते होंगे। संतरे का रस निकाला या किन्नू का रस निकाला और कचरा जो निकला अंदर से उसको तो फेंकना ही फेंकना है, बट इसका मैं बहुत अच्छा यूज़ आपके साथ शेयर कर रही हूँ। सो मैंने एक पैन में इसको निकाल लिया है सारा, और निकालने के बाद ना इसमें जो भी छिलके निकले संतरे के उनको भी डाल दिया है। उसके बाद इसमें डालिए आप लोग पानी। पानी के बाद आप इसमें नमक डाल दीजिए दो चम्मच भर के, और अच्छे से मिक्स कर दीजिए, बॉयल आने दीजिए। बॉयल आने के बाद आप इसको गैस को बंद करिए और इसको बिल्कुल ठंडा होने के लिए रख दीजिए। जैसे ही ठंडा हो जाता है आप इसको एक बाउल में छान लीजिए अच्छे से, जितना भी रस है अच्छे से निकाल कर। और ये जो ऑरेंज को तो अब तो फेंक देंगे, अब तो ये कुछ काम का नहीं है, बट जो ये रस है ना वो काफ़ी काम का है। इसमें आप लोग बेकिंग सोडा डालिए एक चम्मच। एक चम्मच बेकिंग सोडा डालने के बाद इसमें थोड़ा सा लिक्विड डिशवॉश डाल दीजिए एंड डालिए थोड़ा सा विनेगर। और ये देखिए कितने अच्छे से रिएक्ट कर गया है। अच्छे से मिलाने के बाद इसको आप भर लीजिए एक स्प्रे बोतल में और बना लिया है मैंने एक मल्टीपर्पज़ क्लीनर। बहुत अच्छे से गैस स्टोव, किचन स्लैब या सिंक वगैरह क्लीन हो जाती है, एकदम साइन कर जाती है। और घर पे बना है तो कोई ज़्यादा हार्श केमिकल भी इसमें यूज़ नहीं किए गए हैं। बेकिंग सोडा, विनेगर और जो ऑरेंज जूस है ना उसके बहुत अच्छे पार्टिकल्स हमारी सारी चीज़ों को क्लीन करने में काफ़ी हेल्प करते हैं। तो इसको ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा, आपको ज़रूर से पसंद आएगा। और वैसे भी वेस्ट से बनाया है तो कोई ज़्यादा मेहनत का काम ही नहीं है और पैसे भी खर्च नहीं होने हैं, तो ट्राई तो आप कर सकते हैं ना। सिंक भी इससे बहुत अच्छी क्लीन हो जाती है, डिस इन्फेक्ट भी सारी चीज़ें हो जाती हैं। तो ज़रूर से आप बनाकर इसको रख लीजिए एक बोतल में भर के। सो ओके दोस्तों, आई होप आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। आया है तो ज़रूर से लाइक करिएगा और फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए। अब आपको एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ ही मिलूंगी। तब तक के लिए दोस्तों आप लोग अपना ख्याल रखिए, बहुत सारा प्यार and bye bye, tata, take care.